रंग बर देंगे इसी तरह से ये भी दाल है नहीं ठीक कह रहे हैं आप ये तो जीम है ये जीम जा है और ये दालदर और ये ये क्या है तेतर शाबाश और ये दालदर इसमें भी आपने रंग बरना है और इसमें भी रंग बरना है और ये केख सही का आपने चेचर सही कह रह और दालदर शबाश इसमें भी आप रंग बरेंगे और ये भी दालदर है नहीं ठीक कहा आपने ये दालदर है इसमें भी आप रंग बरेंगे ये हैं है इसमें हम रंग नहीं बरेंगे क्योंकि हमने दालदर के खाने में हमने रंग बरना है और ये भी दालदर है इसमें भी ह हम रंग बरेंगे तो आईए देखते हैं कि डाल्डर जो है सफा नंबर 43 पर डाल्डर है डाल्डर डॉक्टर शबाश डॉक्टर का पता ना आपको जब आप बिमार होते हैं तो आप डॉक्टर से दुवाई लेते हैं और तंदुरूस्त हो जाते हैं डाल्डर डुक्डगी डाल्डर डुक्डगी बोलिए मेरे साथ डाल्डर डुक्डगी डाल्डर डबल रोटी डाल्डर डबल रोटी और ये डाल्डर डिबबा तो इसको हम इस तरह से लिखेंगे नुक्ते से शुरू करेंगे और ऐसे पीछे की तरफ गोल गुम जाएगे और उस तरह से और उपर चोटी तोएं बनाएंगे डाल दर इधर भी हम नुक्टे से शुरू करेंगे गोल पीछे की तरह जाएए और लाइंपे रूप जाएए और उपर चोटी तोएं बनाएए आपने इसको भी इसी तरह से करना है और इधर भी हमारे लिए यही सरगर्मी है कि डालड़ वाले खाने को हमने कलर करना है रंग बरना है उसमें इधर देखें यह डालड़ है इसमें यह रंग बरा है उसके बाद यह डालड़ है नहीं शाबाश ठी कहा आपने ये डालड़ है क्योंकि इसके उपर छोटी सी तोएं बनी वी है डालड़ के उपर छोटी तोएं होती है और ये डालड़ शाबाश और ये डालड़ आपने डालड़ वाले खाने को रंग बरना है इदर से ये टेटर है और ये डालडर है इसमें आप रंग बरेंगे टेटर शाबाश सही बता रहे हैं आप और ये डालडर इसमें भी आप रंग बरेंगे क्योंकि इसके अपर छोटी तोई है और ये बरेंगे